वर्ल्ड कप 2019 की तैयारियों में मदद करेगा IPL आशीश नहरा IPL के 12 वे सीजन का आगाज 20 मार्च से शुरू होने जा रहा है IPL के जर्य कई खिलाडी एक बार फिर चर्चा में आने वाले है लेकिन आपको बता दे की IPL में हर बार तेज गती से रन बनाने वाले खिलाडी ज्यादा सुर्खियों बटोरने में काम्याब रहते हैं भारत के पूर्वतेज गेंदबाज आशीश नहरा और रॉयल चालेंजर्स बिंगलोर के मुखे कोच गैरी कस्टन का मानना है कि इंडियन प्रीमियर लीग IPL में खेलने से भारतिये खिलाडियों को आगामी वर्ल्ड कप की तैयारी करने में मदद मिलेगी रॉयल चालेंजर्स बिंगलोर के गेंदबाजी कोच नहरा को लगता है कि IPL के दबाव वाला टूर्ना मेंट होने से खिलाडियों को वर्ल्ड कप के लिए तैयारी करने में मदद मिलेगी नहरा ने रॉयल चालेंजर्स के मुबाइल एप लॉंच का रिक्रम से इतर सन्वादाताओं से कहा IPL दबाव वाला टूर्ना मेंट है उन्होंने आगे कहा कि यह अंतराश्ट्रिये खिलाडियों के लिए भी अच्छा है इसलिए हर कोई इसमें खेलना चाहता है कसिटन ने भी नहरा का समर्थन करते हुए कहा कि IPL जैसे दबाव वाले टूर्ना मेंट में खेलन से भारतिये खिलाडियों को फायदा होगा नहरा ने कहा IPL का फाइनल और वर्ल्ड कप में भारत का पहला मैच के बीच में तीन सब्ता का ग्याप है मुझे लगता है कि यह भारतिये खिलाडियों के लिए लाबदायक है क्योंकि IPL दबाव वाला टूर्ना मेंट है इसलिए यह वर्ल्ड कप की तैयारियों के अच्छा है उन्होंने कहा आप इस दबाव से होकर वर्ल्ड कप में डा रहे हैं अगर कोई विराट कोहली को IPL नहीं खेलने के लिए कहता है और वेह वर्ल्ड कप के लिए नए सिरे से आते हैं तो मुझे नहीं लगता कि यह ठीक है